और स्रीयों के बारे में अलग-अलग कंप्लेंट साने लग गए उसके आधार पर इन स्रीयों की कंप्लेंट क्या थी ओ तो बार में मैं आपको बता हूंगा लेकिन मैं जो उनकी मुलाखत ले रहा था इंटर्विव ले रहा था उसमें कुछ सवाल पूछे उनको पूछा कि आपके बारे में मैंने काफी लोगों से बोला हूं इंटर्विव लिए हूं उनसे बातचित की हूं उन लोगों का कहना ऐसा है कि आप स्रीयों के बारे में अलग डंग से वेवार करते हों आपके कई स्रीयों के साथ में सम्मंद होने चाहिए इसके बारे में आपका क्या कहना है आप तो ब्रह्म्मचारी है ऐसा कहते हो उन्होंने का यह आरूप तो जूटे है अब मेरा तो हजार उस्तियों के साथ में संबंद आता है पीशेंट करकर भगत करकर अब समझे मेरे अगर क्यों इस्त्रियों के साथ में सम्मंध होते तो एक आध इस्त्री तो प्रेगनंट होती हुई कि आज तक एक इस्त्री प्रेगनंट पर दंग रहे गया यह यह आदमें डॉक्टरों को जो दवाईया मालूम नहीं वो एड्मिस्टर करता है प्रिस्क्रिप्शन में लिखता है किई डॉक्टरों से इसके साथ में काम करते हैं इसके हाथ के नीचे काम करते हैं और यह कह रहा है कि एक भी स्त्री प्रेगनंट नहीं है इसका मतलब मेरा किसी के साथ में सम्मंद नहीं है अरे भाई वो प्रेग्डन ना बने इसके लिए तो आप पुरी तरह से खबरदारी ले सकते हो, केर ले सकते हो दूसरा सवाल मैंने उनसे पूछा कि आपके बारे में कुछ स्रीयों ने आरोब किये है कि उनका हाथ आपने पकड़ा भूले, एक हद दो स्री के नहीं मैंने करीबन अभी तक 75,000 के उपर स्रीयों के हाथ पकड़े हैं उनको जाचने के लिए केवल हाथ पकड़े नहीं हैं, उनके चाती पर भी हाथ रखे हैं और उन्होंने उजह एक्शन करकर बताए कि स्टेटोस्कोप लगाने के लिए अब मुझे कुछ स्रीयों ने जो आरोब किये थे, जो मैंने अल्रडी रेकॉर्ड किये टेप रेकॉर्ड किये थे उसमें उन्होंने कहा था कि ये महराज इतना नम्री है कोई भी डॉक्टर स्टेटोस्कोप पकड़ता है तो पीछे में उंगलिया लगाता है और स्टेटोस्कोप का जो हिस्सा होता है वो च्छाती बर लगाता है ये इस डंग दे स्टेटोस्कोप पकड़ता है ताकि इसकी उंगलिया च्छाती को लगे ये दो complaints पहले से की थी इसलिए मैंने ये सवाल पूछा था और ये महाराज तो action करकर बता रहा है कि मैं खुद ऐसा च्छाती पर हाथ लगता हूँ मैं दंग रही गया हाँ स्टेतोस्कोप से जाचने के लिए हाथ लगाता हूँ बाद में कई आरोप आरोप कर रहे हैं कई भक्त उनके माता पिता भी आपपर आरोप कर रहे हैं कि आपके उनके बेडियो के साथ में समंद रहे हैं तब उनहोंने जबाब में कहा कि ये सब कुछ कर अधरा भरत कड़ए नाम के ड्राइवर का है उसीने इस ब बाते फैल आई उसके कुछ अल्टरनेटिव मोटिव थे अल्टेरियर मोटिव थे और इस कारण वो यह कर रहा है ठीक है भरत काड़े को छोड़ दीजी आप लेकिन आपके ही भक्त लोग जो कई सालों से आपके साथ में जुड़े हुए हैं काम कर रहे हैं आश्रम में काम कर रहे हैं आपके सेवा काम में लगे हुए हैं बड़े पैमाने पर डोनेशन्स जो इखटा करते हैं खुद डोनेशन्स देते हैं ऐसे कुछ भक्त लोग आरोप कर रहे हैं आपकर कि उनके बेटियों के साथ में आपने सम्मन्द रखे इसके बारे में आप क्या करेंगे कहेंगे इन लोगों ने मुझे अफशकून करने के लिए अपना नाक काट लिया ये उनका आरोप था फिर भी मेरा सवाल कायम था भाई ये लोग आप पर आरोप कर रहे हैं बदनामी तो उनकी हो रही है वो इतनी बड़ी रिसक कैसे लेंगे तो उनका जवाब था यही केवल मेरे को बदनाम करने के लिए मुझे अफशकून करने के लिए सब कुछ वो कर रहे हैं और देड़ घंटा तक उनका इंटर्व्यू चलता रहा मैंने पहले कहा कि मेरा इंटर्व्यू का उन्होंने मुझे से कहा कि ए तुम बुअबाजी के खिलाब काम करते हो बहुत अच्छा है शुरुवात उससे होई थी वो मैं डेलिबरेटली आपको आखरी में कह रहा हूँ जाते ही जैसे मैं उनसे मिलने गया उन्होंने पहले कहा कि मैं आपके आर्टिकल्स पढ़ते रहता हूँ आप बहुत अच्छा काम करते हो अंदर विश्वास के खिलाब काम करना ये बहुत बड़ा योगदान है आपका देश के लिए और मैं आपके काम के साथ में मैं सुनता हूँ आपके बारे में मैं देखता हूँ कई लोगों से जानता हूँ कि आप गाव गुमते हो इस्ती से जाते हो महराष्टर स्टेट ट्रांस्पोर्ट की बस से जाते हो बहुत दिक्कते आती है तो मैं चाहता हूँ कि मेरा भी आपके काम में कुछ योगदान हो मेरे पास एक इंपोर्टेट कार है मैं ये कार आपकी सेवा में देना चाहता हूँ ड्राइवर का खर्चा अश्रम करेगा कार के पेट्रॉल का खर्चा अश्रम करेगा आप इस कापर का उप्योग किजिए और अपना काम बहुत अच्छे डंग से किजिए ये डाइरेक्ली ओफर थी अब वो मुझे तो ब्राइब का तो ओफर नहीं कर सकते थे कि इतने लाख रुपे तुमको दूँगा वगरे वगरे impossible था मेरी प्रतिमाई वैसे थी कि कोई ऐसी हिम्मत नहीं न करे लेकिन ये अलग धंग के ब्राइब थी अगर मैं इस बाबा को एक्स्पोस करने नहीं आता शायद विवेक अनजी का ही काम ये व्यक्ति करता है एसी मेरी धारणा थी और वो कायम रहती और ये ओफर उन्होंने दी होती तो मेरा काम बढ़ाने के लिए शायद मैं ये ओफर स्विकारता भी क्योंकि खर्चा वही करने वाले है उन्हीं का ड्राइवर रहने वाला है पेट्रोल डिजल वही डालने वाले है केवल मेरा काम बढ़ेगा इसलिए शायद स्विकारता भी लेकिन जब मैं इस बाबा को एक्स्पोस करने आया हूँ ये उसको मालुम है मेरा काम ही बाबाओ को एक्स्पोस करना है उसके साथ मैं ये ओफर देता है तो इसका मतलब क्या होता है कहने की जरुरत नहीं कि मैंने सीधा शुरुआत में ही इसको नकार दिया बाद में मेरे आर्टिकल में भी ये बात मैंने लिखी शुरुआते उससे की तो बोलते बोलते बुआ बाजी इस विशे पर वो बोले उन्होंने एक बहुत सुन्दर व्यक्षा मुझे प्रोवाइट की उन्होंने कहा कि जो बुआ बुआ जेवा बाजी वरजातो त्याला बुआ बाजी असमेंटात अब ये मराठी में उन्होंने कहा है बाज ये शब्द है खास वराडी शब्द है बाज याने कॉट बुआ याने बाबा जो बाबा कॉट पर ले जाता है वो बुआ बाजी है याने सही माने में स्रियों का शोशन करता है वो सही माने में बुआबाजी है, ऐसा उनोंने कहा था, ये बन्हों ही supply की हुए बन्हों है, डिफिनेशन है, अब ये सबकी सब चीजे जो है कैसी बाहर आए, अब मेरा कुछ investigation रहा है, بाकि लोगों का भी बहुत investigation रहा है, उनको credit देना चाहिए, इसमें काफी जो योगदान रहा है दो व्यक्तियों कर रहा है एक भरत काड़े नाम के ड्राइवर का और दूसरा सुहा स्कूल करनी नाम के पत्रकार का मैंने पहले ही कहा कि ये सुहा स्कूल करनी नाम के बुलड़ाना के पत्रकार थे अरे से स्वीचार धराके थे ये शुगष माहराज के बहुत भगत थे उनके आश्रम के हर काम में हिस्सा लेते थे ये भी मैंने आप से कहा कि उन्हों की जो किताब थी जिजरू एक बार सुहा स्कूल करनी आश्रम जा रहे थे तब आश्रम के गेट के बाहर एक अवरत शुक्दास महराज को भाग गालिया दे रहे थी और रणन करकर बता रहे थी कि शुक्दास महराज ने उसके साथ में कैसा गलत विवार किया दुसरा इंसिडेंस हुआ जिसके बारे में काफी चर्चा हुई अकॉला में यह अकोला के घटना है एक रिक्षा वाला था जिसका नाम मैंने किताब में लिखा है लेकिन अभी नहीं लूँगा यह जो रिक्षा वाला है वो अपने रिक्षा के साथियों को गैंग के गैंग लेकर शुक्दास महराज को मारने के लिए आये था और तब एक बहुत बड़े अकोला के लीडर जो पॉलिटिकल लीडर थे वो वहाँ आये जब उनको पता चला शायद आश्रम नहीं उनको इतला दी होगी उन्होंने उसको समझाया कि भाई इसमें तेरी बदनामी होगी तेरी बीबी की बदनामी होगी आज तो तेरा समाधन हो जाएगा कि आश्रम में गए महराज को मारा या फिर ये किया वो किया और उसको समझा बुजा के उन्होंने भेज दिया यह जो रिक्षेवाला था थोड़ा सा लिडर टाइप था आपने रिक्षा कम्यूनिटी में तो यह लेकिन एक काम करता था कि जो भी स्त्रीभत को आश्रम पहुचा था उनको समझाता था कि जरा संभल के रही है मेरे बीबी के साथ मैं उन्होंने बहुत गलत व्यवार किया म के इसा इसा और इकषेवाला कहता है क्या हुआ था एक चूले यह रिक्षेवाली के ओरत थे सुन्दर थे महराज के पास जाचने के लिए गई हैन्हिए दवाई प्राप्त करने के लिए गई कटार में लगने के बाद में उसका नंबर आया महराज हर पेशण को बंद के मुझで सुना तो जो मेने कहा था कि खांदेश में ऑक च्री आखर कई उसका वरनन किया था अंगलिया लगाता है अगर वो स्त्री रिस्पॉंस देरी ऐसा उसको लगता है तो बाद में स्ट्री उसको छोड़ देता है हाथ लगाता है हाथ लगाने के बाद में भी अगर उस्त्री ने अबजेक्शन नहीं लिया तो बाद में वो बटन वगरे खोलता है और फिर वो स्त्री उसको वश होती है समान कर आगे का वहां के वहां नहीं बाद में और समय में उसको बुलाता है वगरे वगरे ऐसी बाते मैंने सुनी पहली स्त्री थे और यह रिक्षे वाले की पत नहीं दोनों के अनुभव सेम थे दोनों को ऐसा लगा कि इतना बड़ा महराजय वेविका नंजी का अउतार है इतना हमने सुना इसके बारे में सिद्धी प्राप्त व्यक्ति है शाय स्टेतोस को उससे जो हाथ लगा रहा है तो यह तरीका होगा जाचने का अब चाती में गाड़ भी हो सकती है इस तनों में शायद उसको जाचने के कोशिश कर रहा है इसलिए हाथ लगाने के बाद भी उनको कोई बहुत बड़ा अब्जेक्शनेबल नहीं लगता थे क्योंकि उन दिनों इसके बारे में काफी चर्चा होते थे के स्त्रियों के स्तनों में कैंसर होता है वगरे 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 शायद इसलिए जाच रहा है यह मुझे दोनों स्त्रियों ने का वो रिक्शेवाले के पत्नी ने भी का और फिर इसने जैसे ही बलाउस खोलना शुरू किया इस रिक्शेवाले के पत्नी के वो दूसरी स्त्री ने तो पहले ही विरोध कर दिया, बाहर आई गुस्सा होगी और मुझे के आकर कई दिनों बाद मुझे से कहा, ये तो मैंने अनुभव आपको बताया है, लेकिन रिक्षे वाले के स्त्री वैसे नहीं थी, जैसे ही उन्हेंने ब्लाउस खोला, बहुत गु लाने लगई, फिर उसको भान आया, फिर वो संबली, अपने पती को जाकर उसने कहा, और पती तो गुस्से में तिल मिला कर अपने साथियों को लेकर मारने के लिए आ रहा था, अब ये बाते मैंने आपके सामने रखी है, ये तो होगे बाकी लोगों के अनुभव, याने भक्तों के अनुभव, जो पिशेंट करकर जाते थे, इसे काफी अनुभव हैं, कम जादा है, इसलिए उसको जादा महत्वदे कर आपके सामने नहीं रख रहा हूं मैं, जो सेवी का थी उनके, उनमें काफी जवान लड़किया थे, और ये भक्तों की लड़किया थे, उनका जो रिपोर्टिंग है, जिनके टेप रिकॉर्डेट इंटर्व्यूज है, मैंने खुद बात की है, केवल उनको उजागर नहीं करना था, क्योंकि ये जवान लड़किया थे, उनके जीवन का पुरा का पुरा हिस्सा था, आगे का जीवन, और उन्हों नहीं उन्से बचन लिया था, कि जब तक कोट केश की आवश्चliamo नहीं होगी, तब तक उनके नाम उजागर नहीं होगे, और मैंने उनका उनसे बचन लिया था कि मैं आपके नाम कभी बाहर नहीं आने दूंगा मेरी और से या मेरी कोई भी अंतरना की और से चाहे मेरा संगडन हो चाहे मेरी पत्रकारिता हो लेकिन जब कोट में केस जाएगी तो आपको साक्ष देने के लिए आना पड़ेगा उन्होंने का जब कोट में केस आएगी तब तो डेफिनेटली हम आएंगे करीबं छेस्त्रिया उसमें एक विभाहित पाच भक्तों की ही लड़किया यह महाराज की सेवा में लगे रहती थी फिर धीरे-धीरे महाराज ने उनसे कहा कि आपको मालूम है क्या मैं गए जनम में यानि विवेका नंथा उसके पहले क्या मेरा उतार था बगवान कुरुष्ण का उतार था और तुम राधा थी उस जनम में हमारे संभन थे अब उस जनम में संभन थे तो इस जनम में संभन होने के लिए क्या प्रॉब्लम है महाराज वैसे थोड़े भूत तो हैंडसम थे फिर उनके पीछे का बड़ा औरहा हजारों लोग उनको मानते हैं बड़े-बड़े मंत्री उनके पैरों पर माधा डेकने के लिए आते हैं पॉलिडिकल लीडर्स आते हैं ऐसे महराज हमकारे साथ में हम उनकी राधा है हमारे साथ में संबंद रख रहे हैं यह उनके लिए अभीमान का भी शहत है और धीरे-धीरे यह संखाय बढ़ते गई व पिर अकुला आश्रम की तो बात मैंने कही दिया आपको फिर अबाकी आश्रम में कुछ और ऐसा हो चलता रहा है इसके बारे में श्यक आया भरत काई इस ड्राइवर को जो एसी का जरोका होता है उसमें से उसने पहली बार देखा उसको महराज के बारे में बहुत अधर था और इन लोगों के फैमिलियू के साथ में वो जुड़ा हुआ था नैचरली कई सालों से उनके साथ में काम कर रहे थी महराज के साथ में ये राध दिन रहने वाला उनके साथ का ड्राइवर उसको बहुत बुरा लगा कि इतने अच्छे अच्छे घर की लड़कियों को यह भोग रहा है इसलिए उसने उन लड़कियों से ये बात गलत कैसी है ये समझाने की कोशिश के और अपने माता पिता को कहो ये आगरा रखा और उसमें से दीरे-दीरे ये बाते बाहर आ गए जब ये बाते बाहर आ गए उसमें और एक किस्सा है जो पहले कहे देता हूं और बाद में इस चीज पर आता हूं उनके स्कूल में एक संगित शिक्षि का अपॉइंट्मेंट हुआ उसका महाराज का दिल उस पर आ गए महाराज ने उसके साथ में जिस धंग से बाकिस्त्रियों के साथ में वो वेभार करते पिशंट्से तो थोड़ा अलग वेभार करते लेकिन जो हमेशा उनकी सेवा में आनी वाली स्त्रिया होती है अब ये स्कूल के साथ में जुड़ी हुई संगित शिक्षि का है तो नेच प्रतिष्टित आदमें थे उनसे जाकर वो कहने लगे कि क्या आदमी है यह कि इसास्त्रियों के साथ में व्यवार करता है आप इसके उसका ब्रह्मचरिया तुडवादो और शाधी करवादो बाकिस्त्रिया तुभी बचेगी दादा साहब अवाक रहे बहुत प्रतिष्टि किसको यह संगित शिक्षिका को और उससे कहने लग गए कि महराज भगवान कुरुष्ण है उनके साथ में संबंद रखना यह पुण्य का काम है इसमें कोई पाप नहीं है कुछ गलत नहीं है तुमारे जीवन का भला हो जाएगा केवल इसी जन्म का नहीं आगे के जन्मों का भी भला हो जाएगा वो संगित शिक्षिका कह रही थी कि इस धंग से उन्होंने मुझे पटाने के कोशिश की लड़कियों ने उसके बाद मैं उसने वो पूरा एरिया छोड़कर नोकरी छोड़कर वहां से चले गई जब इसकी एक बहन ये जो लड़किया इन्वॉल हुई थी महाराज के साथ में जवान लड़किया थी सब शादी उनकी हुई नहीं थी इन लड़कियों में से एक बहन जिसकी शादी हो चुके थी उसकी फैमिली बहुत महराज की सेवा करते थी डोनेशन्स देती थी क्या-क्या करते थी उन्होंने आकर कहा कि महराज तुमने ये क्या किया हम आपको इतना मानते हैं आपके इतनी श्रद्धा करते हैं तो हमारे घर के लड़कियों के साथ में आपने ऐसा वरताव किया महाराज ने उनको जो जबाब दिया उनके मूँ से रेकॉड करकर मैंने रखा और बाद में किताब में ज़ापा वो जबाब ये था कि ये सब जो जवान लड़किया थी ये बहग जाती मराडी में इसको कहते हैं पाए घसरने ये बहग जाती कोई भी जवान लड़कों से सम्मन्द रखती उनको शांत करने का काम मैंने किया है और उनको बचाया है याने खुद भोगने का ये नया बचाने का तरीका पहली बार पता चल गया एक ब्रह्मचरी आदमी क्या कर रहा है बचाने के लिए उनको भोग रहा है कहां से बचा रहा है ताकि और कोई उनको भोगे ना इससे बचाने के लिए ये तो अफलातुन तरीका है यही बात सुन्दरदास महराज ने कही कल मैंने आपसे कहा कि धर्म का काम मैं कर रहा हूं वर्नस अंकर ना हो इन अवरोतों के सम्मंद छोटी जाती के लोगे के साथ में मत ना होए इसलिए मैं इनको भोगता हूँ और बाद में उनको शपत दिलाता हूँ कि और किसी के साथ में नहीं पती और मेरे ही साथ में सेम किस्वा शुगदास महाराज का लेकिन मेरी दिक्कत थी आपने आपको विवेकानन के थे विवेकानन का मैं फैन आज भी विवेकानन जी का नाम लेकर बार-बार बोलता हूं उन दिनों में तो बहुत ही ज़्यादा फैन था तो ये शुगदास महाराज के सभधकंडे अगर आपको ये विडियो पसंद आया हो तो उसे जरूर लाइक करें लोगों में ये अवेरनेस पहलाने में हमारी मदद करें विडियो को जरूर शेयर भी करें तो हमारे यूट्यूब चैनल शाम मानो को विजिट करें ऐसे सारे विडियो का आनन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें उसके लिए सब्सक्राइब बिटन दबाए नए विडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाए झाल झाल